तो ये वर्ड है एजॉन इसकी स्पेलिंग हो जाएगी A D J O U R N adjourn और इसका फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन ये हो जाएगा। और इसको पढ़ेंगे हम अजॉन अजॉन ए पे स्ट्रेस नहीं आके और जे पे स्ट्रेस आएगा, इसको ऐसे पढ़ेंगे अजॉन अजॉन ये एक वर्ब की फॉर्म है, ये वर्ब फॉर्म में यूज़ होता है, इसका पार्ट ऑफ़ स्पीच वर्ब है। ये कभी ट्रांजिटिव ये टी का मतलब है ट्रांजिटिव और आई का मतलब है इंट्रांजिटिव ये कभी इंट्रांजिटिव कभी ट्रांजिटिव दोनों ही तरह से यूज़ हो सकता है ये। और इसका मीनिंग हो जाएगा to stop a meeting a trial etcetera for a short time and start it again later यानी किसी बैठक या न्यायिक कार्रवाई को कुछ समय के लिए रोक देना और बाद में पुनः आरंभ करना। तो इसका सेंटेंस में यूज़ देख लेते हैं। The trial was adjourned until the following week यानी कि वो न्यायिक कार्रवाई कुछ सप्ताह के लिए रोक दी गई है। ठीक है? और इससे नाउन बनेगा एजॉर्नमेंट एजॉर्नमेंट ये नाउन है, ये काउंटेबल नाउन है और इसका मतलब हो जाएगा स्थगन। अब ये वर्ड है एंटीसीडेंट ये इसकी स्पेलिंग हो जाएगी A N T E C E D E N T और ये इसका फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन हो जाएगा। और इसमें सी पे स्ट्रेस आ रहा है तो हम इसको इसको तो धीरे बोलेंगे और सी को थोड़ा एक्स्ट्रा प्रेशर देके बोलेंगे। एंटीसीडेंट एंटीसीडेंट ये एक नाउन है काउंटेबल नाउन है। इसका फॉर्मल मीनिंग हो जाएगा ए थिंग और an event that exist और कम्स बिफोर अनदर यानी कि किसी अन्य घटना से पहले होने वाली घटना, वो एंटीसीडेंट कहलाती है। इसका प्लूरल हो जाएगा एंटीसीडेंट्स जिसका मतलब हो जाएगा people the people in somebody's family who lived a long time ago यानी कि किसी की फैमिली में रहने वाले लोग जो बहुत पहले रहते थे, यानी पूर्वज, पुरखे। और इसका पर्याय हो जाएगा एंसेस्टर्स एंसेस्टर्स और इसका ग्रामर में भी यूज़ है एंटीसीडेंट का। तो ये इसका ग्रामर का यूज़ देख लेते हैं। A word or phrase to which the following word specially a pronouns refer यानी विशेषतः सर्वनाम द्वारा उल्लेखित शब्द या वाक्यांश। इसका सेंटेंस में यूज़ देख लेते हैं, मैं बताती हूँ आपको कि कैसे आएगा ये। He grab the ball and throw it in the air उसने बॉल को पकड़ा और उसको हवा में उछाल दिया। तो ये इट है ना, ये प्रोनाउन ये किसके लिए यूज़ हुआ है? ये द बॉल के लिए यूज़ हुआ है। तो ये द बॉल क्या हो गया? ये इट का एंटीसीडेंट हो गया, ठीक है? तो ये ये प्रोनाउन में इसका यूज़ होएगा कि जिसके लिए वो प्रोनाउन यूज़ होता है, वो वाला वर्ड होता है ना, वो नाउन उसको एंटीसीडेंट कहते हैं उसके लिए, ठीक है? अब ये वर्ड है एंटीलॉप इसमें स्ट्रेस ये ए पे आएगा एंटीलॉप एंटीलॉप ये नाउन है काउंटेबल नाउन है और इसका प्लूरल हो जाएगा एंटीलॉप्स ठीक है? An African animal with With horns and long thin leg that can run very fast, यानी कि सींगों तथा लंबी पतली टांगों वाला अफ्रीकी जानवर जो तेज़ दौड़ सकता है, बारहसिंगा। तो एंटीलॉप यानी बारहसिंगा। और इसमें स्ट्रेस कहाँ पे आएगा वर्ड पे? ए पे आएगा। एंटीलॉप, एंटीलॉप, ये ए ही तेज़ बोलेंगे, बाकी सारे शब्द, बाकी सारे लेटर वो धीरे बोलेंगे, एंटीलॉप, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट वर्ड है बैरन। ये इसकी स्पेलिंग हो जाएगी B A R O N. ये इसका फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन हो जाएगा बैरन। ये स्ट्रेस आएगा, ये बी पे आएगा। ये नाउन है, काउंटेबल नाउन है। इसका पहले एक मीनिंग तो हो जाएगा a man of a high social position in Britain, यानी कि इस उच्च सामाजिक स्थिति वाला व्यक्ति, ए नोबल मैन, संभ्रांत व्यक्ति या सामंत। और इसका दूसरा मीनिंग हो जाएगा a person who control a large part of particular industry और टाइप ऑफ बिजनेस, यानी किसी उद्योग या व्यापार विशेष के बड़े हिस्से पर नियंत्रण रखने वाला व्यक्ति, बड़ा व शक्तिशाली उद्योगपति या व्यापारी। अब इसका ये दूस, इसका ये वर्ड का ये दूसरा हो जाएगा बैरनेस। इसकी स्पेलिंग हो जाएगी B A R O N E double S, baroness. ये फीमेल के लिए यूज़ होगा, वो मेल के लिए, तो ये फीमेल के लिए यूज़ होते हैं। इस पे भी स्ट्रेस बी पे ही आएगा, बैरनेस। और ये काउंटेबल नाउन है। इसका मीनिंग हो जाएगा a woman of high social position या फिर the wife of बैरन, यानी कि वाइफ ऑफ बैरन को भी बैरनेस बोलते हैं, और या फिर उच्च सामाजिक स्थिति वाली महिला, उसको भी बैरोनेस बोलते हैं। अब ये नेक्स्ट वर्ड देखते हैं बैरन। ये इसका प्रोनाउंसिएशन और पहले वाले बैरन का प्रोनाउंसिएशन सेम है, पर स्पेलिंग अलग है। पहले थी B A R O N और अब है B A double R E N. ये बैरन है, एडजेक्टिव है। इसका मीनिंग देख लेते हैं। यूज्ड अबाउट लैंड और soil not good enough to for plants to grow, यानी कि ऐसी ऐसी भूमि जिस पे पौधे वौधे नहीं उगते हैं, जिसे बंजर भूमि कहते हैं अपन, उसको बोलेंगे बैरन। इसमें भी वर्ड इस पे स्ट्रेस बे पे ही आएगा। इसका एक और यूज़ है, यूज्ड अबाउट ट्री और प्लांट्स not producing fruit और सीड्स, यानी ऐसे पौधे जो कि फ्रूट प्रोड्यूस नहीं करते, सीड्स प्रोड्यूस नहीं करते, उनको भी बैरन की बैरन ही कहते हैं। तो इसमें इन दोनों में अंतर ये हो जाएगा कि जो पहले वाला बैरन था वो एक नाउन था, ये एडजेक्टिव है, उसकी स्पेलिंग थी B A R O N और इसकी स्पेलिंग है B A double R E N, और इसका मतलब हो जाएगा बंजर, चाहे वो बंजर भूमि हो या कोई ऐसा ऐसा पेड़ या पौधा हो जो जो कि फल नहीं देता हो, फूल नहीं देता हो, सीड्स नहीं देता हो वो। नेक्स्ट वर्ड है सीडर। इसकी स्पेलिंग हो जाएगी C E D A R और इसका फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन ये हो जाएगा, इसमें ये आर साइलेंट हो जाएगा और इसका प्रोनाउंसिएशन होगा सीड सीड इसमें सी पे स्ट्रेस आएगा। ये एक नाउन है, ये काउंटेबल नाउन है। A type of large tree that never loses its leaves and has wide spreading branches यानी कि ऐसा सदाबहार ये वृक्ष होता है जो अपनी पत्तियाँ नहीं झाड़ता है और इसकी जो ब्रांचेस है वो दूर दूर तक फैली होती है। इसको हिंदी में कहते हैं देवदार वृक्ष। आल्सो सीडवुड सीडवुड हो जाएगी। ये अनकाउंटेबल नाउन है। The hard red wood of the cedar tree यानी कि देवदार की जो मज़बूत लाल लकड़ी होती है, उसको सीडर वुड कहते हैं। और ये जो लकड़ी होती है, ये अनकाउंटेबल नाउन होती है। इसको याद रखना, सीडर ये जो, ये पेड़ का नाम है, ये तो काउंटेबल होता है, बट ये सीड वुड ये अनकाउंटेबल होती है। ठीक है? अब ये नेक्स्ट वर्ड हो जाएगा सेलर। इसकी स्पेलिंग हो जाएगी C E double L A R और ये इसका फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन हो जाएगा। जब लास्ट में अगर आर हो तो वो साइलेंट ही होता है, जब उसके साथ में कोई वोवल साउंड नहीं हो, यानी कि अगर लास्ट लास्ट में वर्ड के लास्ट में अगर आर है और उसके साथ कोई वोवल साउंड नहीं है तो वो साइलेंट होता है। तो ये ऐसे पढ़ेंगे हम इसको सेलर, वर्ड स्ट्रेस आएगा से पे और इसको पढ़ेंगे सेलर। ये नाउन है, काउंटेबल नाउन है, इसका मीनिंग हो जाएगा an underground room that is used for storing things, यानी सामग्री जमा करने के लिए तहखाना, इसको बेसमेंट भी कहते हैं। ये हमारा नेक्स्ट वर्ड हो जाएगा इन्यूमरेट। इन्यूमरेट, ये इसका फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन हो जाएगा। इसकी स्पेलिंग हो जाएगी E N U M E R A T E और ये इसका फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन हो जाएगा और ये इसका वर्ड स्ट्रेस न्यू पे आएगा इन्यूमरेट। इन्यूमरेट ये वर्ब है, ट्रांजिटिव वर्ब है। इसका मीनिंग हो जाएगा to name a list of things separately one by one, यानी गणना करना, एक एक करके वस्तुओं का नाम बताना। तो इसका सेंटेंस में यूज हो जाएगा the teacher ask the student to enumerate the various after effect of industrial revolution, यानी टीचर ने क्या बोला कि जो ये इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन हुई है, औद्योगिक क्रांति है, उसके आफ्टर इफेक्ट को एक एक करके इन्यूमरेट करना है, यानी गणना करना, एक एक कर वस्तुओं के नाम बताना। नेक्स्ट वर्ड है फॉसी। फॉसी, इसकी स्पेलिंग हो जाएगी F O R E S double E. इसमें ये आर है, ये साइलेंट रहेगा, ये इसका फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन हो जाएगा और इसका प्रोनाउंसिएशन होगा फांसी। फांसी, सी पे स्ट्रेस आएगा। ये वर्ब है और ट्रांजिटिव वर्ब है और इसका पास्ट टेंस हो जाएगा फॉसा। फॉसा, पास्ट टेंस यानी वर्ब की सेकेंड फॉर्म हो जाएगी इसकी। फासा फासा ठीक है? और इसका पास्ट पार्टिसिपल यानी कि वर्ब की थर्ड फॉर्म हो जाएगी फॉसिन फॉसिन और इसका मीनिंग हो जाएगा to know or guess that something is going to happen in the future यानी भविष्य में होने वाली घटना को पहले से जान लेना या उसका अनुमान लगाना। और इसका सेंटेंस में यूज़ हो जाएगा nobody could have foreseen the result of election तो यहाँ पे फॉसिन का मतलब यही हो जाएगा कि ये जो इलेक्शन में कौन जीतेगा, कौन आएगा, इसकी जानकारी के बारे में, ठीक है? और इसका अपोजिट हो जाएगा अनफॉसिन इससे ही फॉसी से ही रिलेटेड ये नेक्स्ट वर्ड है फॉसिएबल फॉसिएबल इसमें भी ये आर साइलेंट रहेगा, ये इसका फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन हो जाएगा, फिर भी स्ट्रेस सी पे आएगा फॉसिएबल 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 ये एडजेक्टिव है और इसका मीनिंग हो जाएगा that can be expected that you can guess will happen यानी जिसका अनुमान लगाया जा सके। और इसका ये सेंटेंस में यूज़ हो जाएगा these problem were foreseeable यानी कि ये ये प्रॉब्लम है जिनका अनुमान लगाया जा सके। इसका दूसरा यूज़ देखते हैं the weather won't change in the foreseeable future यानी as far ahead as we can see इससे ही रिलेटेड ये नेक्स्ट वर्ड हो जाएगा फॉशेडो फॉशेडो ये इसका फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन हो जाएगा। इसमें भी ये रह, ये साइलेंट रहेगा और ये ये स्ट्रेस शेप पे आएगा। फॉशेडो फॉशेडो ये वर्ब है ट्रांजिटिव वर्ब है। इसका मतलब हो जाएगा to show or act as an sign of something that will happen in the future यानी पूर्वाभास देना या पूर्व संकेत करना। और इसका सेंटेंस में यूज़ हो जाएगा political unrest foreshadow the fall of government यानी कि पॉलिटिकल अनरेस्ट है, वो इस बात का संकेत देता है किस बात का? फॉल ऑफ़ गवर्नमेंट यानी सरकार के गिरने का। नेक्स्ट वर्ड है गागल गागल। इसकी स्पेलिंग हो जाएगी जी A R G L E और ये स्ट्रेस ये ग पे ही आएगा, पहले पहले सिलेबल पे ही आएगा, गागल गागल। और ये वर्ब है इंट्रांजिटिव वर्ब है, इसके बाद ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्ट नहीं आएगा। इसका मीनिंग हो जाएगा to wash your throat with liquid which you do not swallow यानी कि अपने गले को ऐसे लिक्विड से साफ़ करना जिसको कि निगलना नहीं है। जैसे अपन गरारे करते हैं ना उसको, किसी द्रव पदार्थ से गरारे करना। तो ये हो जाएगा गागल गागल। वर्ब है ये इंट्रांजिटिव वर्ब। ये दूसरा वर्ड हो जाएगा गैरिश गैरिश। इसमें भी ये वर्ड स्ट्रेस ये पहले वर्ड पहले सिलेबल पे ही आएगा। इसकी स्पेलिंग हो जाएगी G A R I S H garish garish. ये इसका फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन है और ये स्ट्रेस ग पे आएगा। ये एडजेक्टिव है और इसका मीनिंग हो जाएगा वेरी ब्राइट और डेकोरेटेड एंड देयरफॉर अनप्लीजेंट यानी बहुत चमकीला या भड़कीला, इसलिए अरुचिकर। इसका पर्याय हो जाएगा ये वाला, ठीक है। तो गैरिश का मतलब बहुत चमकीला भड़कीला।
नेक्स्ट वर्ड ये हो जाएगा अपना गोमंड। गोमंड, इसकी स्पेलिंग हो जाएगी G O U R M A N D. इसमें ये आर साइलेंट रहेगा, ये इसका फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन हो जाएगा और इसका साउंड हो जाएगा गोमंड। इसमें ये ये जी, ये फर्स्ट लेवल पे स्ट्रेस आएगा, ये नाउन है और इसका मीनिंग हो जाएगा a person who enjoy eating and eats large amount of food, यानी कि खाने में और खूब खाने में रुचि रखने वाला व्यक्ति, भोजन पट पेटू, ठीक है। गोमंड यानी भोजन, ज़्यादा भोजन पसंद करने वाला या पेटू व्यक्ति। इससे रिलेटेड ही दूसरा वर्ड है गोमे। इसकी स्पेलिंग हो जाएगी G O U R M E T. यहाँ पे ये टी और ये आर दोनों साइलेंट रहेंगे और ये इसका फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन हो जाएगा और इसका साउंड होगा गोमे। ये भी नाउन है और इसका भी मीनिंग लग, लगभग मिलता जुलता ही है, a person who enjoy food and know all about it, यानी भोजन प्रेमी व्यक्ति और भोजन विशेषज्ञ भी। ये गोमंड का मतलब तो सिर्फ भोजन प्रेमी ही था और गोमे का मतलब होता है भोजन प्रेमी और भोजन विशेषज्ञ, यानी भोजन के बारे में पूरी जानकारी रखने वाला, तो गोमे। ये नेक्स्ट वर्ड है ऑब्सलीट। इसकी स्पेलिंग हो जाएगी O B S O L E T E. ये इसका फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन हो जाएगा और इसका साउंड हो जाएगा ऑब्सलीट। ऑब्सलीट यानी ये ये ए पे स्ट्रेस आएगा, ऑब्सलीट। ये एडजेक्टिव है और इसका मीनिंग हो जाएगा no longer useful because something better has been invented, यानी कि प्रयोग की दृष्टि से पुरानी पड़ चुकी क्योंकि उसका स्थान नई वस्तु ने ले लिया है, ठीक है। अब प्रचलन में, अब प्रचलित, प्रचलन में नहीं होता है जो, उसको कहते हैं ऑब्सलीट, ठीक है, एडजेक्टिव है ये। नेक्स्ट वर्ड है ऑब्स्टकल। ऑब्स्टकल, इसकी स्पेलिंग हो जाएगी O B S T A C L E, obstacle. ये इसका फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन हो जाएगा और इसकी साउंड हो जाएगी, इस पे ओ पे स्ट्रेस आएगा, ऑब्स्टकल। ये नाउन है और इसका मीनिंग हो जाएगा something that makes it difficult for you to do something for go somewhere, यानी कि कोई बाधा, ऑब्स्टकल यानी बाधा, ऑब्स्टकल, ऑब्स्टकल यानी बाधा, अड़चन, अवरोध। इसका सेंटेंस में यूज हो जाएगा not speaking a foreign language was a major obstacle of her career, यानी कि फॉरेन लैंग्वेज को नहीं बोल पाना उसके, उसके करियर में एक ऑब्स्टकल, एक बाधा है, ठीक है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thank for watching.